वेट अ सेकेंड। अच्छा, तभी मैंने इंटरनेट से इसे कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पर हाँ जी राइट क्लिक मैं इस पर करता हूँ और करते हैं हम टू अदर टी एल डीज कि किस किस को ये फाइंड कर सकता है। अच्छा, zero entries, wait a second, two domains, two domains, अभी देखते हैं इससे अगर कोई फाइंड करता है। अच्छा जी, तो इसने ये zero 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 web host app जो है वो फाइंड की है। अभी हम इस डोमेन का फाइंड करते हैं। ये ट्रांसफॉर्म जो हैं वो ऑल ट्रांसफॉर्म्स हैं इसकी। मैं अभी फार साइड डीएनएस में नहीं, इसमें फार साइड डीएनएस की भी जो है ट्रांसफॉर्म होंगी। अच्छा, to name server NS record इसका कोई फाइंड करते हैं, देखते हैं इसका कोई क्या क्या मिलता है। ठीक है, तो D N S one dot zero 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 web host, इसे यहाँ पर रखते हैं और इसे यहाँ पर रखते हैं। अभी हम देखते हैं इस डी एन एस से हम आगे फर्दर क्या क्या इंफॉर्मेशन जो है वो निकाल सकते हैं। टू डोमेन्स, ओके, तो ये D N S D B की ट्रांसफॉर्म है। ठीक है, टू डोमेन्स मतलब नेम सर्वर को यूज़ करके देखें कि इस नेम सर्वर पे और कौन-कौन सी डोमेन्स हैं। तो ये देखें, ये हमारे पास आ गई हैं डिफरेंट डोमेन्स जो कि इस नेम सर्वर से बिलोंग करती हैं। Let's see के डी एन एस टू में कौन-कौन सी हमें डोमेन्स मिलती हैं। और to domains reverse N S, अभी क्रेडिट्स यहाँ पर आपने देखना है, आपके पास क्रेडिट्स भी जो होंगे ना फ्री में वो लिमिटेड होंगे। अराउंड अबाउट आपको ट्वेल्व क्रेडिट्स मिलेंगे और मेरे एट जो हैं रह गए हैं, फोर यूज़ हो चुके हैं। ओके, नेम सर्वर से हम इसकी भी निकालते हैं। अच्छा, तो ये वही सारी जो डोमेन्स हैं उन्हीं को पॉइंट आउट कर रहा है। रिमेंबर कि ये कम्युनिटी एडिशन की वजह से हमारे पे लिमिटेशंस हैं कि हमें चार जो, अ, फो-, अ, ट्वेल्व, सॉरी, ट्वेल्व रिजल्ट्स जो हैं वो हमें मिल रहे हैं। और, अ, अगर होता हमारे पास दूसरा एडिशन तो हमें ज़्यादा रिजल्ट्स मिलते। ठीक है, अभी हम देखते हैं ये जो है हमारे पास वेबसाइट, इससे हम कहाँ तक जा सकते हैं। तो चले चलते हैं इससे आईपी एड्रेस देखते हैं हम इसके, इसका आईपी एड्रेस निकाल के। अच्छा, तो ये रिज़ल्ट हमारे पास आया है। ठीक है, अभी इस आईपी एड्रेस से हम क्या-क्या इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। Let's see, Location location to to email addresses. Let's see email addresses कौन कौन से। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ट्राई करते हैं within properties. Okay, zero results. Okay, to email addresses from who is info. तो इस आईपी एड्रेसेस से अच्छा host master about abuse Hostinger, तो ये होस्टिंगर से बिलोंग करता है, ये पता लग गया है। ये who is info के आईपी एड्रेसेस हैं। अभी इनको चलें यहाँ पर ही रहें। इस आईपी एड्रेस से हम देखते हैं कि इसका अगर हमारे पास नेट ब्लॉक आ जाए, ठीक है, मीन्स कि ये किस नेट ब्लॉक से बिलोंग करता है। ओके, तो ये हमारे पास इसका नेट ब्लॉक जो है वो आ गया है। अभी इस नेट ब्लॉक से हम अगर फर्दर आईपी एड्रेसेस पे चले जाएं, ये हमारे पास दो हैं, आप देखें विद इन प्रॉपर्टीज और फाउंड इन नेट ब्लॉक। हमने फाइंड करने हैं IP addresses within the net block. ये देखें हमारे पास अभी कम्युनिटी एडिशन की वजह से बारह आए हैं, नहीं तो आपके पास इससे भी ज़्यादा जो हैं वो आ सकते थे, ठीक है। अच्छा, इनमें डिवाइसेस के भी आईपी एड्रेस होंगे और आप शोडन यूज़ करके फर्दर मोर उसकी वनरेबिलिटीज़ वगैरह जो हैं वो निकाल सकते हैं। अभी हम इससे देख सकते हैं अगर इन आईपी एड्रेसेस पे कोई डोमेन वगैरह है या नहीं। To domains within properties, zero entries. Wait a second. Okay, तो DNS name reverse DNS DB को यूज़ करते हैं और देखते हैं इनमें से अगर कोई रिटर्न। ओके, तो ये हमारे पास देखें डोमेन्स भी आ गई हैं कि कौन कौन सी। Info danang dot com, I don't know what that is, और G G M M dot M L. तो इस तरह आप फर्दर मोर इस एक्सप्लोर कर सकते हैं और देख सकते हैं कि Maltego कितनी आपको इंफॉर्मेशन जो है वो।